दोस्तों कल आपको देखने को मिलेगा टाइम प्रिडिक्शन, और आपको पता है बैंक निफ्टी कितनी देर में गिरेगा उठेगा 9 बजे से पहले आपको पता चल जाता है। और साथ में ये टाइम प्रिडिक्शन आपको कहीं किसी यूट्यूब चैनल पे नहीं देखने को मिलेगा, तो जाके ज्वाइन कर लीजिएगा हमारे TELEGRAM CHANNEL को, जो कि एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप ऐसे प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिएगा। अब मैं बात करूंगा, आरबीआई ने एक पर्टिकुलर स्टेप लिया है, इसकी गाइडलाइन जारी हो चुकी है। बैंकों पे इंपैक्ट पड़ेगा, प्राइवेट बैंकों पे इंपैक्ट पड़ेगा, साथ ही साथ बैंक निफ्टी पे भी इसका इंपैक्ट पड़ेगा। और ये पर्टिकुलर न्यूज़ मार्केट के लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि आपको पता है जब भी नॉर्म्स में कुछ रिस्ट्रिक्शंस आते हैं तो वो चीज़ अच्छी नहीं मानी जाती। बैंक्स अपने आप को हेल्दी कब फील करते हैं? जब उन्हें छूट दी जाए, बहुत ही लीनियंट मैनर में कुछ ऐसे रूल बनाए जाए जिससे बैंकों के हाथ खोले जाएं। यहाँ पे जो अपडेट है वो हाथ बंद करने वाली है। ऑलरेडी देखिएगा रेट हाइक हो रहे हैं, मल्टीपल रेट हाइक हो रहे हैं, तो हाथ बंद ही रहे हैं। लेकिन ये पर्टिकुलर अपडेट कुछ थोड़ा सा कैपिटल मार्केट से, करेंसी मार्केट से रिलेट करती है और वहां पे थोड़े से हाथ बंद करने की कोशिश आरबीआई की तरफ से की जा रही है। और अगर ये की जा रही है तो बहुत जगह से जो बैंक्स हैं वो अपना पैसा निकालेंगे रिस्की एसेट से, और बहुत जगह सेफ एसेट पे अपना पैसा डालेंगे आफ्टर this guideline. तो पहले गाइडलाइन समझ लीजिए, फिर इंपैक्ट बताता हूं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, ये इंफॉर्मेशन कहीं नहीं मिलेगी आपको, और टाइम टू टाइम इतनी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आरबीआई ने इशू करा है एक draft guideline for minimum capital requirement for market risk. तो आप समझ सकते हैं कि पहले जो मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट था वो कम था और अब थोड़ा सा बढ़ाने की बात हुई है। और साथ ही साथ अगर आप कहेंगे तो बेसिकली मार्केट रिस्क को कम करने की बात करी है। तो आप देखिएगा, आप एक गोल्डन फंडामेंटल रूल पढ़ते हो अगर आपने फाइनेंस पढ़ा है कि आप रिस्क को कैसे कम कर सकते हो जब आप अपने क्या करो, अपने फंड्स को रेस कर दो। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मैं आपसे कहूं कि आपको 5 लाख रुपए में कोई बिजनेस स्टार्ट करना है, लेकिन ना ज़मीन आपकी होगी, ना प्लेस आपकी होगी, ना पर्टिकुलर देखिएगा आप वहां पे फ्रीली ऑपरेट कर पाओगे, तो आप कहोगे ठीक है, लेकिन यहाँ पे पैसा ज़्यादा आएगा। अब यहाँ पे रिस्क क्या है, पैसा तो ज़्यादा आएगा लेकिन यहाँ पे कोई भी चीज़ आपके पास नहीं होगी। तो जब भी आपका बिजनेस चलने लगेगा तो हो सकता है आप उस प्लेस से निकाल दिए जाओ। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि मैं आपको 1 करोड़ रुपए दे रहा हूँ, जिसमें मैं आपको एक प्लेस दूंगा, वो आपकी प्लेस होगी, आप जो भी बिजनेस करो पैसा थोड़ा कम आएगा लेकिन श्योर गारंटी आएगा।
तो आपका क्या होता है, यहाँ पे कैपिटल रिक्वायरमेंट बढ़ जाता है। और ये कैपिटल रिक्वायरमेंट जब बढ़ता है तो आपकी जो अदर इन्वेस्टमेंट होती है, क्योंकि 5 लाख में तो 10 बिजनेस हो जाते हैं, 20 बिजनेस हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे 1 करोड़ में एक ही बिजनेस होगा। तो सेम होता है बैंकों के साथ कि जब वो मार्केट रिस्क को कम करने की बात कहते हैं तो उन्हें क्या करना पड़ता है, अपने पर्टिकुलर देखिएगा जो फंडिंग होती है, जो बेस होता है, उसको रेज करना पड़ता है। और कैपिटल रिक्वायरमेंट देखिएगा जो है वो एक ऐसा पर्टिकुलर नॉर्म है बैंकों को लेकर कि वो जब भी कभी बढ़ाने की बात या फिर रिस्क कम करने की बात कही जाती है तो बैंकों के थोड़े से हाथ बंद करने की बात की जाती है। तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखेंगे, अ, यहाँ पे बेसल 3 स्टैंडर्ड जो कि इंटरनेशनल लेवल पे बनाए गए हैं, और इन स्टैंडर्ड का मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि जो बैंकिंग सिस्टम है उसको स्ट्रेंथ दी जाए, उसकी क्रेडिबिलिटी को रेज किया जाए और देखिएगा उन्हीं बैंकों को बैंकिंग सिस्टम में रखा जाए जो इन नॉर्म्स को फॉलो कर रहे हैं, ताकि ग्लोबल पार्टिसिपेशन बढ़े और ग्लोबल ट्रांजैक्शंस बढ़े। क्योंकि अगर जो कंट्री बेसल नॉर्म के स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर लेती हैं तो उनसे इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करने में कोई भी दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि ये माना जाता है कि उस देश का बैंकिंग सिस्टम काफ़ी मजबूत है और यहाँ पे आगे चल के व्यापार किया जा सकता है। लेकिन ये जो स्टैंडर्ड्स होते हैं वो इतने टिपिकल होते हैं कि इनको फॉलो करने के लिए, इनको अलाइन करने के लिए क्या करना पड़ता है, बैंकों को थोड़े से अपने हाथ बंद करने पड़ते हैं। और अब आरबीआई ने यहाँ पे रिलीज कर दी है पूरी गाइडलाइन बैंकिंग रेगुलेशन से रिलेटेड, बेसल 3 स्टैंडर्ड से related. The central bank has invited feedback on the proposal norms until April 15, 15 अप्रैल तक सारे प्रपोजल मांगे हैं, with the final guideline expected to become effective 1 April 2024। तो आप समझ सकते हैं कि अब पूरी रूपरेखा तैयार होगी, जो बैंक्स पूरी तरीके से इनको फॉलो कर रहे हैं, क्या फीडबैक है, किस तरीके से देखिएगा आप कितना फॉलो कर सकते हैं, उसके हिसाब से बेसल 3 स्टैंडर्ड के साथ अलाइनमेंट करा जाएगा। अलाइनमेंट का मतलब है थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शन, ये आप पहले से समझ लीजिए। और इसमें बोला क्या गया है, the, uh, draft guideline separate classification for the security included in the bank trading and banking books which are subject to market risk, credit risk, capital requirement. Bank will need to have well defined policy, procedure, documented practice to determine which instrument to include or exclude from the trading book. तो आप समझ सकते हैं ट्रेडिंग पर्टिकुलर करेंसी की भी की जाती है और सिक्योरिटीज़ की भी की जाती है। तो सिक्योरिटीज़ में आपको वही चीज़ रखनी है, करेंसी में वही चीज़ रखनी है जो लेस रिस्की है, क्योंकि ये बेसिस स्टैंडर्ड का एक पर्टिकुलर, अ, नॉर्म है।
कि आपको कभी भी दिक्कत आए तो आपके पास ऐसी सिक्योरिटी होनी चाहिए जो तुरंत कन्वर्टेबल हो जाए आपकी कैश में या फिर आपके पास लिक्विड एसेट में। तो अगर आप देखेंगे कि मार्केट रिस्क के कारण जो पोटेंशियल लॉसेस होते हैं from an off balance sheet position due to changes in the market prices, इसको कम करने की बात कही जा रही है। तो एक्चुअल में क्या होगा कि थोड़ा सा रिस्की एसेट से जो पैसा है, रिस्की सिक्योरिटी से पैसा है, वो बैंकों को कम करना पड़ेगा और अपने रिस्क को एवर्स करने के लिए हेजिंग करनी पड़ेगी और आर्बिट्रेज करना पड़ेगा, उन सब चीज़ों को फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे FX in the trading book that are not legally restricted, यानी कि अगर आप देखेंगे सेंट्रल बैंक ने मैंडेट किया है that bank must include only those financial instrument in the trading book that are not legally restricted, यानी कि जो भी रिस्की एसेट है उसमें आप देखिएगा ट्रेड मत करिए और साथ ही साथ उन्हें अपनी बुक्स में इंक्लूड मत करिए और वो फुल्ली हेज्ड हो, ये ना हो कि आपकी जो कैपिटल रिक्वायरमेंट है उससे प्रॉब्लम में आ जाए, काइंड ऑफ प्रॉब्लम में आ जाए। चूँकि बैंकों के स्ट्रेंथ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि वो मिनिमम नॉर्म्स को बहुत अच्छी तरीके से फॉलो करें। तो काइंड ऑफ देखिएगा रिस्क को कम करने की बात कही जा रही है और रिस्क को कम करने के लिए आपको पता है एक्स्ट्रा फंड्स की जरूरत पड़ेगी, कहीं से पैसा निकालना पड़ेगा और कहीं मजबूत फंड्स में पैसा डालना पड़ेगा, जिससे आपको पता है प्राइवेट बैंकों को असर पड़ेगा और उनके प्रॉफिट्स पे भी असर पड़ेगा। और आप देखेंगे बेसल थ्री स्टैंडर्ड है क्या, ये ग्लोबल रेगुलेटरी स्टैंडर्ड है, डेवलप करे गए थे देखिएगा 2008 में। और आपको पता है these standard aim to improve the resilient and the banking sector strengthening capital requirement liquidity standard, ताकि जो 2008 में क्राइसिस हुए थे, आपको पता है ये जो मंदी आई थी अमेरिका में बैंक के डूबने के बाद, तो आपको पता है लेमन ब्रदर्स की, तो उनको देखते हुए अचानक से कैसे नहीं पता चल पाया कि इतना बड़ा बैंक डूब गया, तो उनको देखते हुए ये शुरू किया गया था इनिशिएटिव, ताकि अब किसी अदर कंट्री में ऐसी चीज़ अचानक से ना हो। तो अब आपको पता है बैंक निफ्टी के लिए अच्छी अपडेट क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा देखिएगा पैसा बनाया जाता है बैंक निफ्टी में। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि बैंक निफ्टी में जो प्राइवेट बैंक्स होते हैं वो रिस्की एसेट में थोड़ा सा पैसा डालते हैं, तभी अच्छा पैसा बनता है, तभी वो ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करते हैं पीएसयू बैंक के कंपैरिजन में। तो इसलिए उन पर इम्पैक्ट पड़ सकता है इस अपडेट के बाद, तो इसका इम्पैक्ट कैपिटल मार्केट पे भी पड़ सकता है। सेल ऑन राइज की ऊपर की तरफ स्ट्रैटेजी रहेगी, ज़्यादा कॉन्फिडेंट ना हो ये ऊपर की तरफ अगर बैंक्स जाते हैं तो प्रॉफिट बुकिंग भी टाइम टू टाइम आपको देखने को मिलेगी। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.